हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम एनसीईआरटी की श्रृंखला में क्लास सिक्स की हिस्ट्री का जो प्राचीन भारत का इतिहास है उसके बारे में अगला चैप्टर पढ़ रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है आखेटक एवं खाद्य संग्राहक से भोजन उत्पादक तक, यानी मानव का आखेटक शिकारी से खाद्य संग्रहण करने से और भोजन उत्पादक बनने तक की कहानी है। देखिए, वास्तव में इसमें पाषाण काल के बारे में बताया गया है, पुरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और इसमें बताया गया है नव पाषाण काल के बारे में। तो यानी कि मानव ने प्रारंभिक जीवन, अपना जीवन कैसे जीना प्रारंभ किया, उन सभी के बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। देखिए, एनसीईआरटी का अध्ययन अपने आप में बेमिसाल होता है। एनसीईआरटी को एक सीक्वेंस में समझना उन सभी स्टूडेंट्स के लिए लाभदायक है जो किसी भी परीक्षा की तैयारी करने कर रहे हैं, चाहे वो यूपीएससी है, RPSC, RAS है, आईएएस है, पीसीएस का एग्जाम है, बीपीएससी का एग्जाम है, किसी भी टीचर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, डीएसएसबी की तैयारी कर रहे हैं, केवीएस की तैयारी कर रहे हैं, एनबीएस की तैयारी कर रहे हैं, CTET की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए एनसीईआरटी का जो अध्ययन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि पुस्तक में क्या बताया गया है। पुस्तक में बताया गया है आखेटक खाद्य संग्राहक समुदाय किसे कहते हैं। आखेटक खाद्य संग्राहक समुदाय किसे कहते हैं। आखेटक का मतलब होता है शिकारी, यानी मानव पहले इधर उधर जीवन व्यतीत करता था और शिकार करके अपना भोजन प्राप्त करता था, फिर वो भोजन का संग्रहण करने लगा, फिर वो कृषि करने लगा, भोजन का उत्पादक किस तरह से बना, इस संपूर्ण पाठ में हम ये अध्ययन करेंगे। तो देखिए, लगभग 20 लाख साल पहले, शुरुआत है, इंपॉर्टेंट है, 20 लाख साल पहले वे लोग जो जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछलियां पकड़ते थे, चिड़िया पकड़ते थे, फल फूल पौधे पत्तियां अंडे इकट्ठा करते थे, इन लोगों को आखेटक खाद्य संग्राहक की संज्ञा दी गई है। यानी कि शिकार करते थे तो उसको बोलेंगे आखेटक, और फल फूल पत्तियां अंडे इकट्ठा करते थे तो उन्हें बोलेंगे भोजन का संग्रहण करने के आधार पर इन्हें क्या कहेंगे, खाद्य संग्राहक इनकी संज्ञा दी गई है। आगे हम बात करें कि वह अपने भोजन की तलाश में इधर उधर घूमते रहते थे। तो एनसीईआरटी में बताया गया है कि क्या कारण थे कि वह अपने भोजन की तलाश में इधर उधर घूमते रहते थे। तो निम्न प्रमुख चार कारणों से यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते रहते थे। पहला है भोजन की तलाश में, यानी कि प्रारंभिक मानव का जो जीवन था वो यायावर था, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। तो यायावर जीवन होने का प्रमुख चार कारण बताए हैं एनसीईआरटी में। वो चार कारण कौन से हैं? पहला कारण है भोजन की तलाश में वह घूमते थे, यानी शिकार है, अलग अलग रहे, अलग अलग जगह उन्हें शिकार मिलता था तो भोजन की तलाश के लिए वो इधर उधर घूमते रहते थे। फिर शिकार करने के लिए इधर उधर घूमते रहते थे। अलग अलग मौसम में अलग अलग फल फूल की तलाश में घूमते रहते थे। देखिए, अलग अलग मौसम में अलग अलग फल फूल उत्पन्न होते हैं, नए नए मतलब फल आते हैं, तो वो एक जगह नहीं होते थे, वो एक जगह कोई फल फूल है तो कोई दूसरी जगह कोई दूसरा फल फूल है, तो उनकी तलाश के लिए भी मानव इधर उधर भटकता था। और पानी की उपलब्धता, देखिए ज़्यादातर जो मानव बस्तियां प्रारंभ में बनी वो झील या झरने या नदी के किनारे बनी, क्योंकि मानव को जीवन जीने के लिए पानी की सबसे ज़्यादा आवश्यकता है।
तो जहाँ पर पानी की उपलब्धता थी तो वहाँ पर उन्होंने अपना जीवन जीना शुरू किया और अलग-अलग जगह पर यहाँ पानी की उपलब्ध होने के कारण वो एक जगह से दूसरी जगह तक घूमते रहते थे। तो ये चार प्रमुख कारण थे मनुष्य के यायावर होने के, एक जगह से दूसरे स्थान पर जाने के। भोजन की तलाश, शिकार करने के लिए अलग-अलग मौसम में अलग-अलग फल फूल की तलाश, पानी की उपलब्धता, झील, झरने, नदी के पास पानी की उपलब्धता होने के कारण वह एक जगह से दूसरी जगह तक घूमते थे। ध्यान दीजिए कि मानव शिकार करने के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों, ध्यान देना, तीनों के औजार बनाता था। किस किस के औजार बनाता था? पत्थर, लकड़ी और हड्डियों के औजार बनाता था। और ज्यादातर औजार जो थे वो बाण या भाले के रूप में इनके पाए जाते थे। हमें आखेटक और खाद्य संग्राहक होने के प्रमाण कहाँ पर मिले हैं? देखिए वास्तव में हमने ये जब जब चैप्टर शुरू किया है तो हम पुरापाषाण काल पढ़ रहे हैं। तो पुरापाषाण काल के प्रमाण या आखेटक खाद्य संग्राहक होने के प्रमाण मानव के कहाँ पर मिले हैं? हमें मिले हैं भीमबेटका एमपी से, यह नर्मदा नदी घाटी के पास में है, हुंसगी से और कुरनूल गुफाओं से। और ये तीनों स्थल पुरापाषाणकालीन स्थल है। तो परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन से स्थल पुरापाषाणकालीन स्थल हैं? भीमबेटका है, हुंसगी, कुरनूल गुफाएं, तो ये सब के सब क्या है? पुरापाषाणकालीन स्थल हैं। तो इम्पोर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप इनको याद रखिए, क्योंकि एनसीईआरटी की देखिए प्रत्येक लाइन इंपॉर्टेंट होती है, कौन सी लाइन कहाँ से पूछ ली जाए उसका कोई भी भरोसा नहीं है। आगे हम बात करें तो गुफाओं में रहने वाले लोग जंगली जानवरों का चित्रण करते थे। देखिए गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि वहाँ पर आ, मतलब उन गुफाओं का उन्होंने चयन किया, पर्वतीय गुफाओं का चयन किया जहाँ पर अच्छे पत्थर मिले, क्योंकि उन्होंने पत्थर के औजार शिकार करने के लिए बनाए थे और उन्हीं पत्थरों के औजार का उपयोग करने के आधार पर जितने समय तक मानव ने पत्थर के औजारों का उपयोग किया उस काल को कहा जाता है, उस कालखंड को कहा जाता है पाषाण काल। तो गुफाओं में रहने के दौरान वह मनोरंजन के लिए चित्रकारी करते थे और वह जंगली जानवरों का चित्रण करते थे। और ये ऐसा प्रमाण कहाँ पर मिला है? एमपी और दक्षिणी यूपी की गुफाओं में यह प्रमाण मिले हैं। आगे हम बात करें पुरा स्थल किसे कहते हैं। देखिए वहाँ वे स्थान जहाँ पर औजार, बर्तन और इमारतों के अवसर <clears throat> अवशेष मिलते हैं उन्हें पुरा स्थल कहते हैं। तो पुरा स्थल किसे कहा जाता है? पुराने स्थल, यानी वे स्थान जहाँ पर औजार, बर्तन और इमारतों के अवशेष मिलते हैं उन्हें पुरा स्थल कहते हैं। कुरनूल गुफा में, कुरनूल गुफा में इसमें रहने वाले लोग आग का प्रयोग करते थे, प्रकाश हेतु, मांस पकाने के लिए, खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए आग का प्रयोग करते थे। तो आग की खोज के प्रमाण हमें कहाँ से प्राप्त हुए हैं? कुरनूल गुफाओं से प्राप्त हुए हैं। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि आग की खोज पुरापाषाण काल में ही हो गई थी। किसमें हो गई थी? पुरापाषाण काल के दौरान ही हो गई थी आग की खोज। और पुरापाषाण काल का जो समय है, तो अभी तक हमने जो पढ़ा है वह पढ़ा है पुरापाषाण काल के बारे में। पुरापाषाण काल का समय शुरू होता है 20 लाख वर्ष पूर्व से 12,000 वर्ष पूर्व तक।
मानव इतिहास की 99% कहानी इसी समय में घटी, यानी मानव का जो इतिहास है वो निन्यानवे प्रतिशत जो कहानी है वो पुरापाषाण काल के समय में ही घटी। पुरापाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया है, ये पूछा जा सकता है आपको कि देखिए पाषाण काल को तीन भागों में बांटा है, पुरापाषाण, मध्यपाषाण और नवपाषाण। ऐसे ही पुरापाषाण काल को भी तीन भागों में बांटा है, आरंभिक पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल, उत्तर पुरापाषाण काल। देखिए इनमें अंतर इतना है कि पुरापाषाण कालीन जो औजार थे वो भोंडे प्रकृति प्रकृति के थे, ज़्यादा नुकीले नहीं थे। मध्य पाषाण काल के और नुकीले हो गए और नवपाषाण काल के जो औजार थे वो सबसे ज़्यादा नुकीले थे और पॉलिशयुक्त थे। देखिए पुरापाषाण काल में लकड़ियों का उपयोग ईंधन के साथ साथ झोपड़ियाँ व औजार बनाने में भी किया जाता था। पुरापाषाण काल में लकड़ियों का उपयोग किसके किसके लिए करते थे? ईंधन के साथ साथ झोपड़ियाँ और औजार बनाने में भी इनका उपयोग किया जाता था। अब हम बात करेंगे मध्य पाषाण काल। देखिए मध्य पाषाण काल को मीजोलिथिक एज कहा जाता है, मीजोलिथ कहा जाता है। मीजो माने होता है मध्य, लिथ मतलब पत्थर से है, तो पत्थर के औजारों का उपयोग, थोड़े नुकीले पत्थर के औजारों का उपयोग जिस समय में किया गया उसे मीजोलिथिक एज कहा जाता है। देखिए मध्य पाषाण काल में मछली भोजन का महत्वपूर्ण स्रोत बन गई थी, यानी कि शिकार जब करते थे तो वो पानी से भी शिकार करते थे और मछली को महत्वपूर्ण भोजन के रूप में उन्होंने उपयोग किया। और यह समय है मध्य पाषाण काल का बारह हजार ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व तक, दस हजार ईसा पूर्व तक। तो ध्यान दीजिए बारह हजार ईसा पूर्व से, देखिए लग बीस लाख साल पहले से और बारह हजार ईसा पूर्व तक का जो समय है वो पुरापाषाण काल है, और बारह हजार ईसा पूर्व से और दस हजार ईसा पूर्व तक का जो समय है लगभग आठ हजार वर्ष का है, तो वो सॉरी दो हजार वर्ष का है, तो यह आपका हो जाता है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल में क्या हुआ, पर्यावरणीय परिवर्तन हुए और उन पर्यावरणीय परिवर्तनों का यह प्रभाव हुआ कि जो औजार थे, मानव क्या है अब एक जगह धीरे धीरे इकट्ठा होना क्या कर दिया उसने शुरू कर दिया। औजार आमतौर पर थोड़े नुकीले थे तो इनको माइक्रोलिथ कहा गया। क्या बोला गया? माइक्रोलिथ। ध्यान देना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मध्य पाषाणकालीन औजारों को माइक्रोलिथ कहा जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लघु पाषाण के नाम से जाना जाता है। औजारों में हसिया, आरी जैसे औजार थे जो हड्डी और लकड़ी के बनाए जाते थे। किसके बनाए जाते थे? हड्डी और लकड़ी के बनाए जाते थे। आगे हम बात करें नवपाषाण काल। देखिए नवपाषाण काल का समय दस हजार ईसा पूर्व से शुरू होता है और नवपाषाण काल में ही खेती और पशुपालन करने की क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। तो इस तरह से नवपाषाण काल का जो समय है वो दस दस हजार ईसा पूर्व शुरू होता है। अब हम नवपाषाण काल के बारे में थोड़ा विस्तार से समझेंगे। देखिए नवपाषाण काल का समय कौन सा है? दस हजार ईसा पूर्व से लगभग बाईस सौ ईसा पूर्व तक का समय जो है वो नवपाषाण काल है। सबसे पहले नवपाषाण काल में कुत्ते को पालतू बनाया गया था, इसके बाद भेड़ बकरियों को क्या बनाया गया था, पालतू बनाया गया था। तो मानव ने जंगली जानवरों का अध्ययन किया और उन्हीं पशुओं को, उन्हीं जानवरों को अपना पालतू बनाया जो नुकसान नहीं पहुंचाते थे। तो सबसे पहले पालतू बनाया गया जो जानवर था वो था कुत्ता। फिर उसके बाद वह भेड़ बकरियों को पालतू बनाना शुरू कर दिया तो उनकी देखभाल के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए और घास फूस को उनको खिलाने के आधार पर तो जलाशयों के पास उन्होंने अपनी मानव बस्तियाँ बसाना क्या कर दिया, शुरू कर दिया। तो कृषि करना शुरू किया और पशुपालन उन्होंने शुरू किया तो इसे बोलते हैं घरेलूकरण। क्या बोलते हैं? घरेलूकरण। घर बनाकर ये रहने लगे, छोटी छोटी मानव बस्तियाँ बनाना इन्होंने क्या कर दिया, शुरू कर दिया। और औजार इस समय धार व पैनापन था, इनमें पॉलिश युक्त नुकीले औजार बनाए गए। कृषि एवं पशुपालन के साक्ष्य, देखिए नवपाषाण काल में कृषि एवं पशुपालन के साक्ष्य हमें कहाँ से मिलते हैं? हमें मिलते हैं मेहरगढ़, पश्चिम उत्तर क्षेत्र में, पश्चिम में पड़ता है भारत के, और बुर्जहोम कश्मीर वाले इलाके में, बुर्जहोम, कोल्डी हवा और महागड़ा ये मध्य क्षेत्र में, चिरौंद और दाऊजली हेडिंग पूर्वी क्षेत्र में, हल्लूर और पयमपल्ली दक्षिणी क्षेत्र में। तो कहाँ से हमें मानव के कृषि एवं पशुपालन के जो साक्ष्य मिले हैं वह मिले हैं मेहरगढ़, बुर्जहोम, कोल्डी हवा, महागड़ा, चिरौंद, दाऊजली हेडिंग, हल्लूर, पयमपल्ली दक्षिण क्षेत्र में। और कृषि में सबसे पहले जो कृषि की गई थी वह की गई थी गेहूं और जौ की, और उसके बाद धान की खेती की गई थी। फिर जब एक जगह ये रहने लग गए तो ये इन्होंने अपना स्थायी जीवन क्या कर दिया, शुरू कर दिया। तो पुरातत्वविदों को झोंपड़ी और घरों के निशान मिले हैं। इससे यह पता चलता है कि मानव ने स्थायी जीवन शुरू कर दिया और अपने लिए घरों के निर्माण भी करवाया। कहाँ पर मिले हैं झोंपड़ी और घरों के प्रमाण? यह मिले हैं बुर्जहोम कश्मीर में। बुर्जहोम कश्मीर में गड्ढे के नीचे घर मिले हैं, जिसे गर्तवास कहते हैं। इसका अर्थ यह लगाया जा सकता है गड्ढे के नीचे घर होने का कि सामान्यतः वहाँ पर सर्दी ज़्यादा पड़ती है, तो सर्दी की सुरक्षा के लिए इन्होंने गड्ढे के नीचे क्या बनाए, घर बनाए। यहीं पर ओखली और मूसल के उपयोग और अनाज पीसने के लिए किया जाता था, तो इसके भी प्रमाण मिले हैं कि ओखली और मूसल का उपयोग ये करते थे। और आ, मौसम के अनुसार अंदर व बाहर भोजन पकाते थे। तो चूल्हे के भी प्रमाण मिले हैं कि भाई यह अपना भोजन चूल्हे पर पकाते थे, अंदर व बाहर पकाते थे। आगे हम बात करें अनाज का उपयोग। अनाज का उपयोग उन्होंने चार उपयोग में लिया। सबसे पहले बीज के उपयोग में लिया, खाने के उपयोग में लिया, उपहार के रूप में अनाज का उपयोग करते थे और भंडारण में अनाज का उपयोग करते थे। इंपॉर्टेंट है। देखिए बीज में, खाने में, भंडारण में हमें नॉर्मल याद रह जाएगा, लेकिन हम ये नहीं जान पाएंगे कि प्राचीन काल में उपहार के रूप में भी अनाज का क्या किया जाता, लेन देन किया जाता था, तो उपहार के रूप में अनाज का उपयोग करते थे। मिट्टी के बर्तनों पर अलंकरण मिलता है और इन मिट्टी के बर्तनों को खाना बनाने में उपयोग में लिया जाता था। अनाज, चावल, गेहूं, दलहन जैसे अनाजों का उपयोग वह खाने में करते थे। तो खाने में कौन कौन सा? चावल, गेहूं और दलहन जैसे अनाजों का उपयोग करते थे। कपड़ा बनाने के लिए इन्होंने कपास की खेती की। किसकी खेती की? कपास की कृषि की। कपड़े बनाने भी इन्होंने शुरू कर दिए। पत्थर और हड्डियों के इन्होंने क्या बनाए? औजार बनाए। देखिए मेहरगढ़ में, मेहरगढ़ में नवपाषाण काल के बहुत अच्छे प्रमाण मिलते हैं। मेहरगढ़ ईरान जाने वाले रास्ते में बोलन दर्रे के पास हरा भरा समतल है। यहाँ सबसे पहले जौ एवं गेहूं इन्होंने उगाना शुरू किया था। कौन कौन से? जौ और गेहूं और भेड़ बकरी पालना इन्होंने क्या किया था, शुरू किया था। यहाँ पर हिरण, सुअर, भेड़ बकरियों की हड्डियां भी मिली हैं। इसका अर्थ यह है कि यहाँ पर हिरण भी थे, सुअर भी थे और भेड़ बकरियां भी थीं। इनके घर चौकोर थे, आयताकार कमरे थे।
और के अवशेष मिले हैं। आयताकार कमरों का उपयोग भोजन के भंडारण में इनके द्वारा किया जाता था। मेहरगढ़ के लोग अपने पूर्वजों के लिए सम्मान प्रकट करते थे, तो यहाँ लोगों को कब्रों में, यहाँ के लोग जो लोगों को कब्रों में दफनाते थे, इनका मानना था कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है, इसलिए कुछ सामान भी उसके उनके साथ ये रखते थे। मेहरगढ़ के लोग कुछ सामान भी रखते थे, तो मृत्यु के बाद जीवन के होने का प्रमाण यहाँ पर मिलता है। आगे हम बात करें, एक कब्र में मृतक के साथ, एक कब्र में मृतक के साथ बकरी को दफनाया गया, संभवतः परलोक में भोजन की व्यवस्था के रूप में उसको क्या किया गया था, दफनाया गया था मेहरगढ़ में ही। देखिए, <clears throat> सबसे प्राचीनतम गांव एनसीईआरटी में जो बताया गया है वह है इनाम गांव है, और आधुनिकतम नगर किनको बताया गया है, कोलकाता और मुंबई को आधुनिकतम नगर के रूप में बताया गया है। तो इस तरह से हमने पुरापाषाण काल, मध्यपाषाण काल और नवपाषाण काल के बारे में पढ़ा, जो एनसीईआरटी में बता रखा है। तो उससे हमें एक नॉलेज मिलती है कि भाई मानव ने अपना जीवन जो है किस तरह से सुधार करने की प्रक्रिया को प्रारंभ किया। मानव के बसने की प्रक्रिया का प्रारंभ बारह हजार वर्ष पहले शुरू हुआ। मह मेहरगढ़ में बस्ती का आरंभ आठ हजार वर्ष पहले हुआ। और पशुपालन भोजन के भंडारण का एक तरीका है जिससे हमें मांस और दूध की प्राप्ति होती थी मानव को। और सबसे प्राचीन जो फसल है वह कौन सी है, गेहूं। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से याद रखें आप, सबसे प्राचीन फसल कौन सी है, गेहूं और जौ। महापाषाणिक नगर कौन कौन से हैं, ब्रह्मगिरी और आदिचनलूर। आदिचनलूर महापाषाणिक नगर को बताया गया है। आदिचनलूर कौन महापाषाणिक नगर है, ब्रह्मगिरी और आदिचनलूर। तो इस तरीके से जो एनसीईआरटी का सेकंड चैप्टर है क्लास सिक्स का, प्राचीन भारत के इतिहास का, वो हमने समाप्त किया। थोड़े से समय में हमने इसको पढ़ा, तो आप भी इसको अच्छे से अध्ययन करें और निश्चित रूप से आपको नॉलेज मिलेगी। जो भी स्टूडेंट पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपको यह क्लास कैसी लगी कमेंट सेक्शन बॉक्स में हमें जरूर बताएं। और यह निश्चित रूप से आपके लिए, आपकी तैयारी के लिए, किसी भी एग्जाम की कोई भी स्टूडेंट तैयारी कर रहा है उसके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है।